हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत करूंगा अपने चैनल पर और आज आपके लिए लेकर आया हूँ क्लास इलेवेंथ के पेंटिंग सब्जेक्ट से unit three art of Indus valley civilization के कुछ बड़े इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। और इस वीडियो में जो भी क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं बहुत ही अच्छी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप उन्हें बोल सकते हैं। और इससे पहले वाली वीडियो का लिंक मिलेगा आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो यहाँ देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन आपके लिए क्या है। The Indus valley civilization develop between, आपको ये बताना है कोई भी जब टाइम पीरियड होता है या एक, ये पूरी की पूरी सिविलाइजेशन के जो टाइम में आर्ट आई थी उसके डेवलपमेंट का प्रॉपर टाइम क्या होगा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है yes of course option C 3500 BC to 2100 BC जो है अकॉर्डिंग टू टेक्स्ट हम मान के चलेंगे। और ये कहाँ पर स्प्रेड हुई थी इसका या जो है फैली थी, ये फैली थी on the bank of the river Indus. Option यहाँ नहीं है, ये एडिशनल इंफॉर्मेशन है। The civilization came to notice through archaeological survey of India as they found, जैसे कि उनको मिला, क्या मिला, फॉसिल्स मिले, स्केलेटन्स एंड स्टैच्यूज मिले, हाउस होल्ड गुड्स मिली या ऑल ऑफ these. तो यहाँ पर हम कहेंगे जो भी हमें सब कुछ डिटेल मिलती है इस सिविलाइजेशन के बारे में उनमें सारे के सारे ऑप्शंस ही आ जाते हैं, चाहे वो कुछ स्केलेटन्स हों, कुछ स्टैच्यूज हों, टूटे हुए स्टैच्यूज मिले होंगे, या हाउस होल्ड घर में यूज़ होने वाली वस्तुएं होंगी, और या फिर कुछ लोग जो है ये यूज़ करते रहेंगे, चाहे वो अनाज के दाने, व्हाटएवर, सब कुछ जो है इसी आ, उसका उनकी जो है जानकारी देने में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं क्वेश्चन थ्री के लिए। Identify the inhabitants of the civilization on the basis of this description. अब जैसे इसका जो पीरियड है उसको डिवाइड किया गया, तो लेकिन यहाँ पर आपको ये बताना है ये कौन थे एक्चुअल में। These people were short heighted, elongated head है, हाई एंड पॉइंटेड नोज है, और साथ में बियर्ड बट नो मस्टाश। उनकी मूछें हम कह सकते हैं मतलब नहीं है, लेकिन बियर्ड है, उनकी दाढ़ी है। तो इस तरह की छोटी हाइट के लोग भी हैं। कौन है ये लोग, यानी ये डिस्क्रिप्शन किन की हो सकती है? तो ये डिस्क्रिप्शन यहाँ पर जो है वो मंगोल लोगों की है, मंगोलियंस की है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है। So which one of the following statement is not true, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है about the bull in the Indus valley civilization. तो यहाँ पर बुल के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है कि they were necessary for farming, तो ये तो सही है। दे हैड रिलीजियस सिग्निफिकेंस, ये भी सही है। बुल्स पजेस्ड पावर, ऐसा भी माना जाता था कि उनके पास पावर थी। और they were domesticated for meat, नहीं, यहाँ पर जो है ऑप्शन डी है वो बिल्कुल रॉन्ग है, बाकी सबकी सब स्टेटमेंट्स तो सही है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। What does the figure of a seal sitting in a yoga like position seem to represent. एक सील मिली है जो कि योगा लाइक पोजीशन में ऐसा है कि जैसे सिटिंग पोजीशन में है, तो वो क्या रिप्रेजेंट करती है? तो वो रिप्रेजेंट करती है जो वो फिगर है वो क्या है, यस ऑफ कोर्स वो गॉड का जो है रिप्रेजेंट करती है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है।
सो, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। So what does the figure of dancing girl in bronze show? जो डांसिंग गर्ल का एक फिगर है ब्रोंज में, वो क्या चीज़ शो करता है? तो ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर क्या होना चाहिए। अब आप एक पल के लिए इस डांसिंग गर्ल के फिगर को देख सकते हैं। तो ये फिगर जो है क्या शो करता है एक्चुअल में? अगर देखें तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो एक्चुअल में ये है कि जो लोग हैं उनको डांस के बारे में या डांस अच्छा लगता था, mean that people like to dance. तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। और जो स्मॉल फिगर्स हैं ह्यूमन बींग्स के वो भी बने हुए थे मेटल और क्ले के। तो ये थोड़ा सा आपको माइंड में रखना होगा अगर आपको ये क्वेश्चन आ जाता है कि जो स्मॉल फिगर्स ह्यूमन बींग्स के वो किस चीज़ के बने होते थे, तो यहाँ बोलेंगे मेटल और क्ले के। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the terracotta utensils of the Indus Valley people were not decorated with which one of the followings. यानी बाकी सब चीज़ें तो थी जो इनमें यूज होती थी, लेकिन एक ऑप्शन ऐसा है जो यूज नहीं होता था उन टेराकोटा यूटेंसिल्स में, जो बर्तन वगैरह थे, तो वहाँ पर एक वर्ड कौन सा एक ऑप्शन नहीं है वो जो नहीं होता वहाँ पे। यस, वो है मैन फिगर्स, मीन्स देवी देवताओं की इमेजेस भी थी, डियटीज की इमेजेस जो हैं, विमेन फिगर्स भी थे, ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स भी थे, बट मैन फिगर्स नहीं थे। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर है। So what did the males use to wear? Males जो है वो क्या पहना करते थे अक्सर जो है, तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है और राइट आंसर क्या होगा? जैसे एक उनका कोई ड्रेस होती है तो मेल्स अक्सर पहना करते थे, यस वो है printed shawls. Option B right answer है। So which one of the following is not true about the use of seals? इनमें से एक फंक्शन जो सील का है वो ट्रू नहीं है, तो वो राइट आंसर क्या होना चाहिए? Use for decoration, use for trading, status symbol या रिलीजियस सिग्निफिकेंस। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो क्या है? येस ऑफ कोर्स जो सील्स हैं वो कोई स्टेटस सिंबल तो एटलीस्ट नहीं था, क्योंकि डेकोरेशन के लिए भी यूज़ होती थी, ट्रेडिंग के लिए यानी व्यापार के तौर पे भी यूज़ किया जाता था, और उनका अपना एक रिलीजियस सिग्निफिकेंस भी था, बट उसको स्टेटस सिंबल नहीं माना जाता था। Along with unicorn bull seal, Pashupati seal and tiger seal, which one of the followings has been found in the Indus Valley Civilization? चलो हम ये मानते हैं कि हमारे वहाँ पर जो INDUS VALLEY CIVILIZATION के लेकर वहाँ पर ये वाली सील भी थी, unicorn bull seal, Pashupati seal भी थी, टाइगर सील भी थी, लेकिन एक और भी है जो वहाँ पर थी और वो कौन सी सील हो सकती है? तो ये सब कोर्स यहाँ राइट आंसर ऑप्शन ए है, वो है rhino seal. Option A correct answer है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 के लिए। The unicorn bull seal is related to which one of the following places? इनमें कौन सी प्लेसेस पे वो मिली है या उसका लिंक है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर वो क्या होगा? येस ऑफ कोर्स वो राइट आंसर है ऑप्शन बी, यहाँ पर मोहनजोदारो से उसका लिंक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 के लिए। What is the height of the bronze idol of dancing girl? जो उस डांसिंग गर्ल की इमेज है वो दिखाई गई है उसकी हाइट एक्चुअल में क्या होगी? तो उसकी हाइट जो है सिर्फ वो 12 इंचेस नहीं, 8 इंचेस नहीं, 6 इंचेस नहीं, but only 4 inches, about 4 inches यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन 13 के लिए। Identify the figure on the basis of the description given below. अब जैसे कोई डिस्क्रिप्शन गिवन है एक फिगर की, तो उसके बेसिस पे आपको ये बताना है कि ये कौन सा फिगर है। तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है। This is a crude means not carefully and expertly standing figure adorned with necklace and a fan shaped head dresses coiffure यानी हेयर स्टाइल। ऐसा अजीब सा हेयर स्टाइल है, थोड़ा सा आपको हिंट मिल गया होगा। The figure is wearing a girdle means an encircling or ring like structure or loin यानी either side of the backbone between the hip bone and the ribs in the humans as well as quadrupeds. तो यहाँ पर यानी क्लोज जो है, तो यहाँ पर ये कौन सा वो फिगर है जिसकी डिस्क्रिप्शन गिवन है? Male torso, mother goddess, dancing girl और लास्ट ऑप्शन है पेंटेड अर्थनवेयर। तो ऑफकोर्स वो फिगर की जो डिस्क्रिप्शन जो यहाँ गिवन है वो है मदर गॉडेस के बारे में। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर है। So male torso is a famous work of, ये किसका वर्क है? सबसे इंपॉर्टेंट जो वर्क है मेल टोर्सो, ये किसका वर्क है, यानी किस चीज़ की बनाई गई है ये चीज़? तो ऑप्शन आपके सामने है, उसके बेसिस पे बताइए। यस, ये बना है रेड लाइमस्टोन एंड क्ले से और ये हड़प्पन कल्चर को रिप्रेजेंट करता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है। So why did the male torso have socket hole in the neck and shoulders? अब जैसे ना नेक में भी और शोल्डर्स में भी सॉकेट होल हैं, होल किस लिए रखे गए हैं, किस पर्पस के लिए रखे गए हैं? तो what do you think, उनके जो होने का रीज़न क्या हो सकता है जिसकी वजह से उनको वहाँ पर रखा गया उन होल्स को? तो उनके रखने का सबसे बड़ा रीज़न क्या था? यस, वो है फॉर they had, yes, इस मीन्स हम कहेंगे फॉर द अटैचमेंट, यानी ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है, for the attachment of heads and arms, कि आप हेड्स को भी वहाँ अटैच कर सकते हैं, आर्म्स को भी अटैच कर सकते हैं, इसलिए जो है वो सॉकेट होल्स रखे गए हैं नेक और शोल्डर्स पे। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। So with which one of the followings the painted earthenware has not been decorated? Painted, painted जो अर्थनवेयर थे, मिट्टी के जो बर्तन हैं, उनको एक चीज़ से डेकोरेट नहीं किया गया था, वो कौन सी चीज़ थी? बाकी सब चीज़ें तो आपको मिलेंगी, जैसे मोटिव्स। मोटिव्स क्या होती है? इमेजेस ऑफ लीव्स हो गई, और ज्योमेट्रिक पैटर्न भी हैं, या motifs of temples. No, of course यहाँ पर हम कहेंगे motifs of temples exact answer है, क्योंकि ये वहाँ पर नहीं थे, उनके ऊपर बनाए गए थे। सो ये जो अर्थनवेयर्स की बात कर रहे हैं, so these pots were use for which one of the following purposes, उनको किस पर्पज के लिए यूज किया जाता था? तो उनको यूज किया जाता था ग्रेन्स को स्टोर करने के लिए, या मिल्क स्टोर करने के लिए, गोल्ड को स्टोर करने के लिए, क्लोथ्स रखने के लिए।
यहाँ राइट आंसर है ऑप्शन ए। तो ये यूज़ किए जाते थे ग्रेन्स को स्टोर करने के लिए, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। और इन्हीं क्वेश्चंस के साथ इस वीडियो को यहाँ स्टॉप करूंगा। आई होप सो वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। So thank you very much. और इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रेस्ट ऑफ द वीडियोस भी जरूर देखिएगा। So have very nice day.